इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हो commonly use होने वारी सीरप कौन सी सीरप किस काम आती है आप एक मिलीटी में कोई भी जान सकता है OTC सीरप बोले तो over the counter सीरप जो आप जाकर कोई भी medical store पर जाकर ले सकते है तो चलिए शुरू करते है प्रोपिवास LC सीरप LC का मिनिंग यहाँ पर यह होता है लिवोड्रोपाजीन और कुलोरफिन अमाइन्स होता है इसके अंदरे कंटेंस है इसके यह used to treatments of dry cough को suppression करने के आज से यूज़ किया था अगर सूकी खासी है तो आपको यह use किया जाता है dry cough के लिए इसके बाद जो most important syrup जो चलती है over the counter सब जाके ले सकते है अगर कोई भी बच्चे को फिवर्स आता है बुखार आता है तो आप ले सकते है यह paracetamol pediatric oral solution आता है इसके बाद जो है diogen most important OTC syrups है आप कोई भी medicals पर जाकर आपको मिल सकती है यह antacet के लिए यूज़ किया आती है acidity को reduce करती है अगर आपके पेट में जलन हो रही है आपको ulti types लग रहा है बहुत acidity हो गई सीर दुख रहा है तो acidity को कम करने के लिए diogen यूज़ के आती है यह अलग-अलग flowers में आती है मींड्स वगेरा यह भी most important OTC syrups ओस्टो केलिशियम B12 suspension आता है यह केलिशियम के लिए यूज़ के आती है ताखत के लिए teeth strand bones के लिए यूज़ के आता है देख सकते हैं आप किस तरह के आती है ओस्टो केलिशियम most important सही है यह OTC syrups है tolex A best of cough के लिए यूज़ के आती है कफ को decrease करने के लिए इसके अंदर होते है content क्या होता है अगर बलगाम आधी खासी आपको तो आप टोलेक्स A syrup यूज़ कर सकते हैं most importance है आप बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और बड़ों के लिए भी यूज़ करते हैं लेकिन डॉक्टर की सला के मताबिक यूज़ करना क्योंकि यह बहुत अच्छी सीरप्स यूज़ में आती है आजकल थैंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब वीडियो कमेंड करके बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा